दोस्तों, क्या आप चाहते हो अपने साइकिल के अंदर Disc Break लगाना? चाहे आपके पास पुराना वाला साइकिल हो या नया वाला, उससे कोई भी फ़र्क नहीं पड़ेगा। अगर आप चाहते हो अपने साइकिल के अंदर Disc Break लगाना तो इस video आपके लिए है, क्योंकि इस video के अंदर मैं आप लोगों को अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ। ये जो आप देख रहे होंगे Disc Break, यानी कि साइकिल का जो Disc Break है, इस Disc Break को आपको किसी भी साइकिल के अंदर आप लगा सकते हो, चाहे आपके साइकिल के अंदर Disc Break लगाने के लिए पहले से जगह दिया गया है या नहीं, इसमें कोई भी फ़र्क नहीं पड़ेगा। अगर आपके पास किसी भी टाइप का साइकिल है तो उस साइकिल के अंदर आप इस Disc Break को लगाने वाले हो, यानी कि लगा सकते हो। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि इस Disc Break के बॉक्स के अंदर आपको कौन-कौन सा ऐसा सामान मिलता है और इस Disc Break के लिए आपको पैसा कितना देना पड़ेगा, कहाँ पे मैंने इस Disc Break को परचेज किया हूँ, किस तरीके से आपको मिलेगा, इन सारी चीज़ों के बारे में इस video के अंदर हम बात करेंगे।
video पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, उसके बाद Channel को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो।
तो देखिए, सबसे पहले आपको एक चीज़ देखना होगा Disc Break को ख़रीदने से पहले कि आप अपने साइकिल के अंदर सामने वालों व्हील पे आप Disc Break लगाना चाहते हो या पिछले वाला व्हील पे आप Disc Break लगाना चाहते हो, ये आपको ध्यान में रखना होगा। जैसे कि यहाँ पे दो बॉक्स दिया गया है यहाँ पे, तो यहाँ पे देख सकते हो जो फ्रंट लिखा हुआ है उसके अंदर मार्किंग किया हुआ है। यहाँ इसका मतलब ये जो Disc Break है ये सामने वाला व्हील के लिए है। अगर आप पीछे वाला व्हील के लिए आपको Disc Break चाहिए तो आपको देखना होगा कि जो मार्किंग किया हुआ है बैक के यहाँ पे बॉक्स के अंदर किया हुआ है। तो चलिए मैं इसको खोल लेता हूँ। और गाइस मैं और एक बात बता देता हूँ कि ये जो Disc Break है ये मेड इन इंडिया का है। यहाँ पे देख सकते हो मेक इन इंडिया का यहाँ पे लोगो दिया गया है। तो आप बेझिझक होके इस Disc Break को परचेस कर सकते हो। आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएंगे इस Disc Break को परचेस करने के लिए। देखिए सबसे पहले हमें क्या-क्या मिलता है इस बॉक्स के अंदर। तो सबसे पहले यहाँ पे आ, मेरे मुझे तो पता नहीं है कि इस Disc Break के जो भी सामान इसके साथ दिया गया है इसका क्या नाम है, लेकिन यहाँ पे देख सकते हो लिखा हुआ है। तो ये जो चीज़ है ये इसका नाम है कैलिपर। तो कैलिपर की अगर हम बात करें तो यहाँ पे बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छा है, आपको देख देखने से ही पता चल जाएगा। और जब आप इसको हाथ में लोगे तो आपको बहुत ही प्रीमियम फील आएंगे। और उसके बाद अगर हम बात करें कि Disc Break की, यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे बहुत ही अच्छे तरीके से आपको जो डिस्क है उसको कैप्चर करने के लिए, यानी कि उसको रोकने के लिए यहाँ पे जो स्प्रिंग यूज़ किया गया है वो काफ़ी अच्छी है। सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि इस बॉक्स के अंदर क्या-क्या मिलता है और उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा कि इस Disc Break को आपको साइकिल के अंदर किस तरीके से इंस्टॉल करना है और इंस्टॉल करने के लिए कौन-कौन सा जो Process है आपको फॉलो करना होगा। उसके बाद यहाँ पे एक देख सकते हो वायर दिया गया है, जो कि आपको पता होगा कि इसका नाम क्या है। देख सकते हो इसका हाइड्रोलिक लाइन। ये जो हाइड्रोलिक लाइन है इसका भी क्वालिटी काफ़ी अच्छा ही लग रहा है, आप यहाँ पे देख सकते हो। तो इसके बारे में आप पूरे डिटेल्स में आपको जानकारी मिल जाएंगे जब मैं इसको अपने साइकिल के अंदर इंस्टॉल करूंगा। तो मैं इसको यहाँ पे रख देता हूँ हाइड्रोलिक लाइन को भी। उसके बाद तीसरी जो हमारा यहाँ पे चीज़ आपको देखने को मिल रहा है तो इसका नाम भी आपको दिखा देता हूँ कि इसका नाम क्या है, यहाँ पे लगा हुआ है। दोस्तों ये जो चीज़ है ये कब इस्तेमाल होंगे ये मैं आपको बता देता हूँ कि जब आपके साइकिल के अंदर Disc Break लगाने के लिए जगह नहीं दिया गया है तब आप इसको इस्तेमाल करके अपने साइकिल के अंदर Disc Break लगा सकते हो। अगर आपके साइकिल के अंदर पहले से ही इस तरीके का जो जगह है वो साइकिल के अंदर दिया हुआ है तो आपको इस चीज़ को इस्तेमाल करने की कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन अगर आपके साइकिल के अंदर Disc Break लगाने के लिए पहले से जगह नहीं दिया गया है तब आपको इसको इस्तेमाल करना होगा। उसके बाद हमारा तीसरा जो यहाँ पे देख सकते हो इसका जो नाम है आपको पता होगा कि आपके साइकिल के अंदर जो ये चीज़ अगर पहले से ही लगा हुआ है और जिसके अंदर Disc Break लगाने के लिए भी जगह दिया गया है तब आप इसको परचेस करने का कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन आपके साइकिल के अंदर इस तरीके का यहाँ पे देख सकते हो Disc Break को लगाने के लिए यहाँ पे देख सकते हो लाइनिंग दिया गया है। ये चीज़ अगर आपके साइकिल के अंदर नहीं है तब आपको इसको लगाना होगा और इसको किस तरीके से लगाना है ये भी मैं आपको इसी video के अंदर दिखा दूंगा, तो देखते रहिए इस video को आखिर तक। और उसके बाद हमारा लास्ट में यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे हमारा डी से, ये जो डी से ये भी काफ़ी अच्छे क्वालिटी को क्वालिटी का लग रहा है मेरे को। तो मैं आपको इन सारे चीज़ को साइकिल के अंदर इंस्टॉल करके आपको दिखाता हूँ और किस तरीके से इंस्टॉल करना है ये भी प्रोसेस आपको स्टेप बाय स्टेप पता चल जाएगा। तो यहाँ पे हमें टोटल पांच चीज़ें मिल रही है इस Disc Break के साथ। तो अगर आपको इस Disc Break को परचेस करना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है और इस Disc Break के बारे में पूरे डिटेल्स में अगर आपको जानकारी लेना है तो हमारा site Deep Electronics LAB dot com पे जाके आप चेकआउट करके देख सकते हो कि इस Disc Break के बारे में जितने भी रिव्यूज़ है आपको पता चल जाएगा कि लोगों ने, जितने लोगों ने इस Disc Break को परचेस किया है, परचेस करने के बाद इसका जो रिजल्ट है वो किस प्रकार के मिलता है वो भी आपको पता चल जाएगा हमारे वेबसाइट के अंदर जाने के बाद, क्योंकि यहाँ पे मैंने डिटेल्स में बता के रखा हूँ इन सारे Disc Break के बारे में। तो चलिए दोस्तों मैं अब आपको दिखाता हूँ कि इस Disc Break को साइकिल के अंदर किस तरीके से इंस्टॉल करना है।